दोस्तो आज हम बात करेंगे एक उभरते हुए नन्ने कलाकार के बारे में जो हाल ही में शुरूर हुआ सोनी टीवी के किट्स सिंगिंग रियालिटी शो में अपने आवाज और स्टाइल से जाज और कप्तानों के साथ साथ ओडियन्स को भी इंप्रेश किया ओ और कोई नहीं ओ आप लोगों का पसंदिदा महम्मद फैस दोस्तो महम्मद फैस की जनम हुआ मुस्लिम परिवार में 2017 की 16 फेबरारी को राजस्तान की जेसल में पर फैस की जनम के तीन साल के बाद उनके फैमिली राजस्तान की जोदपुर में चले आए और वहापर रहने लगे फैस में है चार साल की उमर से ही गायकी में रूची लेना शुरू कर दिया था और करम उबर में ही उन्हें गायक बनने का फैसला किया फैस की नाना उस्ताज सक्रु खान एक क्लासिकल सिंगर है और फैस ने संगित की शिक्षा उसे ही लिए है दोस्तों फैस की पिता अधिका नावर है शगीर अहमेद जोकी काम के सिल्सिले में कुएक में रहते हैं फैस की दो बेहन है और दो बेहन का नाम है शायवां खान और आइशा खानте फैस में श्कॉड में 9Doos Bag aim जोत्पूर सेंग्न केरियर्फ को चूरू कर दिये थे उन्हों ने 2008 जोदपूर सेंट स्पॉल स्कूल में नाइन स्टेंडर्ड पर पर रहे हैं फैस की एक पेड़ डॉग है जिसका नाम है टाइगर दोस्तों महम्मत फैस चाहिल हुट से ही अपने सिंगिन केरियर को शुरू कर दिये थे उन्होंने 2018 में एन्टीवी के कीट्स बेर सिंगिन रिय चुके हैं उसके बाद फैस 2019 में जी टीवी के कीट्स सिंगिंग रियालेटी शो सारे गामा पाल लिटिल्स चैम में हिस्सा लिये थे और इस शो में वह अपने आवाज और गाने से काफी सुर्ख्या बटोगे थे बरतवान में वह अभी सोनी टीवी के सिंगिंग करेंगे वो तो आने वाला ब्रक्ति बताएगा फैस अपने सोसल मेडिया हैंडल पर काफी जाता एक्टिव रहते हैं उनको गीटार प्ले करना गाना गाना ट्रेविल करना ड्रॉइंग करना काफी पसंद है